रविवार सोमवार की दरमियानी रात रतलाम से दाहोद के बीच मंगल महुड़ी लीमखेड़ा के बीच मालगाड़ी के बारह डब्बे बेपटरी हो गए। बड़ोदरा दिल्ली के बीच रेल यातायात पर इसका गहरा असर पड़ा है। मार्ग के सभी गाड़ियों को अन्य मार्ग से निकालने की कवायद चल रही है। पश्चिम रेलवे मुख्यालय ने इस संबंध में बुलेटिन जारी किए हैं। इस मार्ग से यात्रा करने वाले सभी यात्रियों से निवेदन है, अपनी गाड़ी की ताज़ा स्थिति जानने के लिए रेलवे हेल्पलाइन एक सौ उनचालीस और एनटीईएस ऐप का उपयोग करें। रतलाम से बड़ोदरा, अहमदाबाद व मुंबई की ओर जाने वाली दस गाड़ियों को चित्तौड़गढ़, अजमेर, पालनपुर, अहमदाबाद के मार्ग से ले जाया जा रहा है तो बड़ोदरा से रतलाम की ओर जाने वाली गाड़ियों को भी अहमदाबाद, पालनपुर, अजमेर होकर चलाया जा रहा है। जो गाड़ियां डाइवर्ट की गई है उसमें रतलाम, चित्तौड़गढ़, अजमेर, पालनपुर, अहमदाबाद के रास्ते Kolkata, Ahmedabad, Indore, Mumbai central express, Nizamuddin Bandra, New Delhi Mumbai central Rajdhani, Nizamuddin Mumbai central August Kranti, Udaipur Bandra terminus, Jabalpur Somnath express, Indore Gandhinagar capital express, Amritsar Bandra, Shri Mata Vaishno Devi Katra Jamnagar express को भी इसी रास्ते से निकाला जा रहा है। वहीं बड़ोदरा अहमदाबाद पालनपुर के रास्ते पुणे जयपुर और मुंबई सेंट्रल हिसार गाड़ी को निकाला जा रहा है। बांद्रा बरौनी अवध गाड़ी को सूरत, जलगांव, खंडवा, भोपाल, झांसी, आगरा के रास्ते और इसी रास्ते से Bandra terminus Ghazipur, Bandra terminus Haridwar express गाड़ी को निकाला जा रहा है। वहीं मडगांव निजामुद्दीन राजधानी को गोधरा, आनंद, अहमदाबाद, पालनपुर, रेवाड़ी के रास्ते से निकाला जा रहा है। Mumbai central Jaipur express Daund Indore, Ahmedabad Darbhanga Sabarmati, Mumbai central Indore Avantika, Mumbai central Amritsar golden temple, Ahmedabad Patna, Bandra terminus Udaipur, इन सब गाड़ियों को अहमदाबाद, पालनपुर, अजमेर, चित्तौड़गढ़ के रास्ते से निकाला जा रहा है। वीरांगना लक्ष्मीबाई नगर बांद्रा टर्मिनस एक्सप्रेस गाड़ी को मक्सी, संत हिरदाराम नगर, भुसावल, जलगांव, भेस्तान के रास्ते से निकाला। आगरा अहमदाबाद एक्सप्रेस को रतलाम, चित्तौड़गढ़, अजमेर, पालनपुर के रास्ते, दौंड ग्वालियर एक्सप्रेस को भेस्तान, जलगांव, खंडवा, भोपाल, झांसी, ग्वालियर, ओखा गोरखपुर एक्सप्रेस को अहमदाबाद, पालनपुर, अजमेर, चित्तौड़गढ़, रतलाम के रास्ते से निकाला जा रहा है। आज दोपहर तक यह ट्रैक क्लियर हो जाएगा, उसके बाद में यातायात सुचारू रूप से चलाया जा सकता है। इस बीच जो लोकल ट्रेनें क्षेत्र की चल रही हैं उनको कैंसिल भी किया जा सकता है। इसके बारे में और अधिक बुलेटिन आने वाले हैं। इस बीच बड़ोदरा कोटा एक्सप्रेस और दाहोद बड़ोदरा मेमू को कैंसिल कर दिया गया है। वहीं आज रवाना हुई बांद्रा टर्मिनस हरिद्वार गाड़ी उधना से मथुरा के बीच में डाइवर्ट रूट से चलेगी और बांद्रा टर्मिनस गोरखपुर हमसफर को भी उधना से बीना के बीच में डाइवर्ट रूट से चलाया जाएगा, जो कि प्रारंभिक तौर पर जलगांव, भुसावल, खंडवा, भोपाल के रास्ते यह ट्रेनें जा सकती हैं।